नमश्कार दोस्तों आपशिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आपशिवी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय आपशिवी के जिवनकाल में करने वाले हैं शबशी बड़ा धमा का जियां दोस्तों जो बड़ी शच्चाई आप शबी के शामने आनी वाली है इन्हें शुन कर आपको अपनी कानों पर यकिन होगा बिल्कुल ही शच्चाई शुटकर चौक जाएंगे आप जियां दोस्तों और जो बड़ी खुशकबरी अगले चार दिनों का श्रमे आप शबी के लिए लेकर आए हैं दोस्तों यह खुशकबरी शच में आपको रूला देगी जिने पाने के लिए आप पिछले कईश में से लगातार मेहनत करते आ रहे हैं पिछले कईश में से आप दिन रात एक करते आ रहे हैं और वहां शपने वहां खुशकबरी अभी तक आपको नहीं मिला था नहीं कोई भी शपना आपका सच हुआ था लेकिन दोसों हम आप शिवी को बिता दें कि अब आप शिवी के जिए उनकाल के वहाँ खुशकवरी आप शिवी को प्राप्त होने वाले हैं जिन के लिए आप भर्शुर से तड़प रहे हैं जिहां दोसों और आप शिवी को बता दें कि गल्ले चार दिनों का आश्य में आपके लिए भगवान का दिया वर्दान शेकम नहीं शाविद होगा भगवान भोलिनाद और भगवान शनिदेब आश्य में आप सभी के उपर हदिसे ज़्यादा प्रशन होने वाले हैं जिहां दोसों आप शिवी के कर्मों ने भगवान शनिदेब को बिलकुल ही मजबूर कर दिया है आपको उनके शफलताएं आपको आपके कर्मों का उफल देने के लिए जिहां दोसों जिस शेतर में आप मेहनत कर रहे थे उनके शफलताएं अब आप शिवी को पराप्त होने भगवान शनीदेव नियाय की देवता है ये कभी किशी के जातक के जिवनकाल में नियाय नहीं करते हैं शवी लोगों के ये साथ ये नियाय करते हैं चाहे कितना भी बड़ा पापी हो चाहे कितना भी बड़ा धर्मवान हो शवी के जुनकाल में उनके कर्मों का फल आप शिबी के जुनकाल में अतीप प्रशन ने हैं। आप शिबी के जुनकाल में अगले चार दिनों का शमें भगवान भुलिनात और भगवान शन्रेप का दिया हुआ वर्दान शाबित होगा। घर परवार खुशियों में जुमेंगे। जिया दोसों और आप शिबी को बता दें कि अगले चार दिनों का शिबी में आपके लिए बेहती भाग शाली शमय है। एशा शमय नशिवालों को ही मिलता है जो लोग अपने जुनकाल में हमेशा अच्छे कारी करते ही। जो लोग इने दिन रात नहीं देखे हैं आप बश आप अपने कारियों में लगे रहे हैं और दोसों श्वेंग भगवान अब आपको उनका फल देने वाले हैं हलांकि दोसों थोड़ा शवीलम आपकी जुनकाल में हुआ है लेकिन आपको इश्वर पर हमेशा श्री विश्वास था और इश्वर अब आपको वो खुश्वरी देने वाले हैं जिनी के लिए आप इतने शमेशे तड़प रहे थे बश आपका दाई तो यही होगा कि दोसों अपने जुनकाल के कुछ महत्पुन शमे निकालकर मात पांच चे दस मिट का ही शमे निकालकर आप इस वीडियो को एक बार अंति तक ध्यांशी देखी लिजेगा दोसों यह हमारा बिनिमर निवेदर रहेगा क्योंके दोसों हमारे वीडियो बनाने के बश यहीं एक मिक्षद है कि दोसों जितना भी मेहनत हम अपने वीडियो को बनाने में करते हैं अगर थोड़ा शमेहनत आप उन्हें द गड़ा भरेगा जो कि दोस्तों हमारे लिए और आपके लिए इश्क अल्यूग में शभी इंसान के लिए बेहदी आउश्चक है तो दोस्तों थोड़ा शो योगदान आप जरूरी इस वीडियो को दिजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्रा करना बिल्कुल लमूले और बैला आइकन को भी प्रेश कर दें तो ऐसे बात करते हैं शर्परथन दोस्तों जो भी भगवान भोलेना और माता लक्षमी जी के भगवान शुनिदेब जी के शच्चे पीरभगते ही दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक शुर पर्थम कर दें और दोस्तों कमेंट बोक्ष में शच्चे मन से जै माता दी जै शुनिदेब हर हर महादेव दोस्तों तिरलो की नात के नाम एक प्रकार्षी बनतरी है तो दोस्तों कमेंट आप जरूर किजीगा तो ऐसे दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शुपी को बिता दें कि आने वाले चार दिनों का श्यमी आपके गरहों में आपके कुंडिली में तीन बड़ी राज्यों का निर्मान होने वाले हैं जै करन दोस्सों धन योग का भी निर्मान होगा जिसे दोस्नों आप शिव की जुनकाल में बहुँट शारीषी गटणा ये होने वाली है बहुँट शारीषी ay prog me बजिसे दोस्तों आपके घर परिवार की सती बहुत अच्छी शुदर जाएगी जिया दोस्तों देखते ही देखते ही आप शिवी का जीवन बदल जाएगा कौन-कौनशी बातों का ध्यान रखना है आई दोस्तों हम आपको बताते हैं दोस्तों शबशे पहले आप शिवी को बता दे कि आप शिवी का जो शवभाव होता है आप शिवी का जो व्यक्तित होता है वो दोस्तों बिल्कुल ही शाफ दिल का इंशान आप शिवी होते हैं कभी किशी के परती बुरा नहीं शोचते हैं, दोस्तों जो भी कार करते हैं, मन लगा कर कार करते हैं, किशी का अच्छती पहुंसाने का, किशी व्यक्ति को ठगने के बारे में आपके मन में कभी विचार नहीं आता, जी है दोस्तों, और यही कारण है कि इश्वर की दिविश शक्तियां है आपके शार जो आपकी रक्ष्थक राहे जर हैं दोसव कि तो वड़न काल में अच्छी और्रा बनकर गूमते हैं अच्छी पौजटीव एनरजी बनकर समि मूते हैं जो कि आपके चारो और रहते हैं जो कि आपके चारो और हमेशा श्रकार्तमक और रहती है जो कि भगवान शनिदेप का ही भेजा हुआ शक्ति होता है जिया दोसों भगवान शनिदेप को हिंदू धर्मे कर्मों के फल देने वाली दाथक मान जाते हैं जिया दोसों हमेशा वह व्यक्ति के कर्मों को ही देकर उन्हें फल देते हैं, अगर व्यक्ति अच्छा कारी करें, तो उन्हें अच्छे फल देते हैं, अगर व्यक्ति गलत कारियों पर चल रहे हो, तो दोसों उन्हें दंडी भी देते हैं, जिया दोसों इन्हें दोसों सभी जुनकाल में हुआ है आपको इशार लग रहा था कि आपने कभी अपनी जुनकाल में शुक का असली जनुबा होता है जो लोग मेहनत करती हैं जो लोग मेहनत का फल पाने के बाद चैन की नींद लेते हैं दोस्तों वो आप अभी तक नहीं पाए हैं जे दोस्तों पेशा तो आप कमाए हैं जिन दोस्तों पेशा तो आप बहुत बार कमाए हैं और बहुत शारी पेशी आपके पास भी आए हैं लेकिन दोस्तों बहुत शारी पेशी आपके पास आते हैं तो दोस्तों कई बार पेशा आपके पास ठिकता नहीं है इधर से आते हैं तो दोस्तों पेशा उ थोड़ा चल रहा है लेकिन दोस्टों हम आपको बता दें कि आपको निराश और माईश बिल्कुल भी नहीं होना है जी हां दोस्टों आप शिवी को बता दें कि आप भले ही पिछले जिसम जियोनकाल में अच्छी तरकेश से ही खुछ नहीं हुए है शाधिशा दोस्टों हम आपको बता दें कि पिछले शिमी जो आपकी दुशमन है जो आपके शक्त्र हवर्ग हैं ईहां आपके जान पहचान के हैं वह दोस्वोद अपको बहुत ज्यादा प्रिषान करते ठे chips सी कोई भी इंशान नहीं करता जो बात आप लोगों को कहना चाहते हैं दोसों उन्हें लोग खिल्यां उड़ा देते हैं एक परकार्श को Region आपके बातों का भाव लोग नहीं शमयते हैं जी दोस्व кhr यूव अपने ही हुटी कर चलते हैं आप कोन से बात कह रहे हैं कितना पाथ कह रहे हैं जी दोस्व उनए इवार लोग गहर नहीं करते हैं जी दोस्व। जिन अपनी परिशानियों को खुद ही शमाधान में ले आएंगे एशी सोच आपके अंदर हमेशा से हैं जी है दोसर आप शबी को बदा दें कि आपकी शयारे चिंताइं खत्मने वाली हैं और शबी परकार की जो भी बताएं जो भी संकट आप्शिवी की जुनकाल में पिछले कई शमे से चल रही है दोस्तों वे शारी बधाएं अब शमापत होने वाली है जी Já दोस्तों कि दोस्तों जो घरहों के सिती बनी है जो घरहों में यूंक कर निरमान हुआ है जो शुक्ष मिर्दियोग का निर्मान है जो राजयोग और जो धनियोग का निर्मान है दोस्तों आपकी राशी के लिए तो रंकशे राजा बनाने वाला कारे करेगा जिया दोस्तों आने वाले चार दिनों का श्मय आपके लिए वर्षों से भी बड़ा शमय शाविद होगा जो वर्षों में लोग नहीं कमाई कर पाते हैं, उतना दोस्तों आप आने वाले सार दिनों के अंदर कमाई करने वाले हैं, एक परकार शेक कहें तो दोस्तों ये चार दिनों का शेम में आपके लिए लोटिटी का शमय होगा, अचानक भाग उदाई का शमय शाबिद होगा, किएगा दोसों कोई पी बातों को आप इग्नोर मत कीजिएगा दोसों यह हमारा आप शिबी शे बिनवर निवन रहेगा तो आई दोसों अब आपको बताते हैं पूरे हुश्दार्शी दोसों आप शिबी को एक बहुत महत्पून और शच्ची बात बता दें कि दुश्मन आपके अंदर थोड़शी प्रसंता होती है जब भी आप अपने मैनस से कोई भी पेशे को भी खुशियां को अरजित कर पाते हैं तो दोसों वो लोग आपके खुशियों को देख नहीं पाते और देखते हैं तो दोसों वो अंदर ही अंदर जलने लगते हैं जे दोसों और आपके खिलाब कई परकार का शड़ेंत्र भी करने का रचनर के स्परकार के के आपके यह खुशी दुख में बदल जाएं। जो भी आपको काविलियत मिली है, जो भी आपको शमान मिला है, केशे वे आपसे सिंजाए, केशे आप शमाज में बदनाम हो जाए, दोस्तों इस परकार की विभिन परकार की शडियंत, वे रचने लगते हैं, जी यह दोस्तों, और ये जो लोग होते हैं, वे आपके अपने ह आपके पांस शाकर आपके शारे गहराई शारे बातों को जान कर और हमेशा वो आपके फायदा उठाने का ही कार करते ही दोस्तों ये बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात से हमेशा दुख होता है कि दोस्तों अगर दुश्मन बाहर का हो तो व्यक्ति जेल लेता है उ लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि जीवन काल में एशिय शमय बार बार नहीं आते हैं। जी हां दोस्तों लोगों को पहचानने का भी यही शमय होता है। कि दोस्तों आप आपके जो भी जरुत की चीज़ है तो अच्छी आपको नहीं भी मिलता है कभी का बार आप कारी करते हैं पेशी कमाते हैं और पेशी लाते हैं अगर आपको अपनी जरुत के समाजी से कपड़े हो या फिर कोई भी चीज़ हो जो आप चाहते हैं कि ये हमको भी मिलना चाहिए एक अच्छा कपड़ा एक अच्छा जूता या फिर एक अच्छे पहनावे के वस्तर दोस्तों आपको नहीं भी मिलता है तो दोस्तों आप टूटे फूटे चीज़ों को ही पहन कर काम चला लेते हैं लेकिन दोस्तों ये लोग आपके जुनकाल में कभी भी एक अच्छी खुशी को नहीं देख पाते हैं जिया दोस्तों आप कितना मेहनत करते हैं ये लोग ये नहीं देखते हैं आप खुशी ये जी रहें बस ये लोग यही देखते हैं जेसे तेसे करके दोस्तों आप मने जुनकाल में अपना जिमन को यापन करते हैं दोस्तों आप हमेशा दूसरों के खुशी के लिए आगे रहते हैं लेकिन दोस्तों ये लोग कभी भी आपके खुशी के लिए आगे नहीं आते जिया दोस्तों आप शिपी को बता दें कि आप अपने अरमानों का गलाद अबा लिते हैं अपने परिवार की खुशी के लिए दोस्तों आप खुद को बहुत ज़्याद दुख तक दे देते हैं जिन दोस्तों ये आपके अच्छे कर्म अच्छे शभाव हमेशा आपके लिए इश्वर की नजरों में शर्फ परे रहता है जियां दोस्तों शादिशा दोस्तों हम आप शिपी को बता दें कि जिन लोगों के लिए आपने अपना शब कुछ दे दिया है जिन लोगों के लिए आप दिन रात एक कर दिये हैं मेहनत करके दोसें उनने खुश किए हैं लेकिन जब वही लोग आपकी भठानों की कदर नहीं करता है तो दोसें आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जिसें आपकी फिलिंग का आपके इमोशन का अगर आपके ज़जबातनों का कोई कदर ना करे कि आप क्या कर रहे हैं कितने मेनस ये कारी कर रहे हैं और उनके लिए क्या तब किये हैं उनके उन्हें खुश करने के लिए आपके ने कौनसी कारे ने किये हैं और फिर भी वह लोग आपके अर् जैसे बाहर्षे आपको देखने में शबी लोग करते हैं बहुत ही ये शेहन सिल इंसान है आपके शाथ चाहे कितना भी बुरा क्यों न हो जैसे आप लोग पलटकर शब इश्वर को बिष्वाव में नहीं करते हैं आप भक्ति भाव में बहت ज़्यादा विश्वास करते हैं इसलिए यह ओपको कभी किशी की ओपर दुष्ण करने का ही मन्नी करता किसी को छति पहुंसाने का मन करता कि दोश्वर के ओपर लगा बेठे और यही कारण है ऩान जाते हैं और आपको अजमाने लगते हैं अइननी का आपको उपरियोग करके वह आपको छती पहुचाते हैं लेकिन आपकी राशीवाले के लोग शब से अच्छी और दिल्चस बात यह है कि दोस्वं आपका शबकुछ लुट भी जाए सबकुछ बर्बाद और सबकुछ तबा भी हो जाए साहे कोई भी कारे हो कितना भी बड़ा कारे हो अगर वह बिखर भी जाए तो दोस्तों फिर भी आप अपने आत्पिश्वास को कभी तूटने नहीं देते कि दोस्तों आप जानते हैं कि ये शमय है ये शमय गुजर जाएगा हम वक्त के शाथ हरकारियों को वहाजिल कर लेंगे हमेशा खुद को एक शाथ शक्तिमान आप बनना चाहते हैं जो कि दोस्तों कोई और नहीं है जिये दोस्तों दोस्तों हम आप शुभी को बता दी कि आप जोबी कारेंगे दोस्तों खुद से ही करना चाहेंगे दोस्तों खुद का मालिक बनना आपको सबसे जदा पशन होता है तुश्य और गुलाम बना आपको बिल्कुल पश्णते है किशी और घर जाकर काम करें किशी और डीवय पैशी को लें लोगा आपको ओर डर करें उनुवाथों को दोस्टों, ये बातें आपको कभी भी पशुन नहाती, आप हमेशा, खुद का मालिक बनना प्पसंद करते हैं, जो, दोस्टों, आप शिवे को बता दें, कि दोस्टों, ये जो आदत है, ये बहुती दिल्चत्ब है, ये हर किशीर राशी में नहीं होता, जो कैद के दोस्ट उपर बहुत जयदा होता है। ये दोस्टों आप अपनी शमताओं को किशी के सामने जाहर नहीं करते लेगिंडर शी आप इतना श्रक्ति शाली शर्वशेहन जिल इंसान है कि दोतों आगे वाला व्यक्ति कभी भी आपको शमझ नहीं सकता दोस्तों आगे वाला व्यक्ति भले ही आपको मुर्ख कह दे भले ही आपको कुछ एशा कह दे जिन से आपको बुरा लगी लेकिन दोस्तों आप यह बात जानते हैं कि आप क्या है जिया दोस्तों आपको बश यही लगता है कि दोस्तों आगे वाल लग जाते हैं दोस्तों ने आप पूरा करके ही चोड़ते हैं इस राशिक लोग किसी से अगर प्यार भी करते हैं तो दोस्तों इस तरह प्यार में डूब जाते हैं कि दोस्तों सामने वाले की छोटी छोटी बात को भी दिल पर लगाने लगते हैं जियां दोस्तों प्यार में बहुती आप नरम दिल के इंशान होते हैं दोस्वों छोटी छोटी बात आपको दिल पर लग जाती है अगर आप किशी के प्यार में हैं तो दोस्वों हम आप किशी को बता दें कि आप हर छोटी छोटी बातों पर इमोशनल हो जाते हैं जिहां दोस्वों बहुत ही जल्दी दाथ दोस्वों आप किशी के शाथ गुल मिल जाते हैं। जी हैं दोस्वों, हम आप शुबी को बता दें कि आप किशी की भावनों के शाथ इतना जल्दी जूर जाते हीं, जितना जल्दी कोई वक्ति शमज़ नहीं शकता। दोस्वों हम आप शुबी को दुखत ख्याल भी आता है दोसों आप उनके परती हमेशा ख्याल करते हैं उनका आदर शमान करते हैं वह कहां पर है, कहां जाता है, क्या करता है दोसों अगला व्यक्ति आपकी भावनों को शमझ नहीं पाता जिया दोसों आप जिसे उनकी भावनों को समझ जाते हैं, दोस्तों अगला व्यक्ति आपकी भावनों को समझ नहीं पाता, जिया दोस्तों, दिल की बातें दोस्तों आप दिल में ही दबा कर रखते हैं, लेकिन दोस्तों हम आप शिव को विदादी की अगला व्यक्ति, आपकी भावनों की गदर नहीं करता आपकी फिलिंग को समझ नहीं पाता और दोस्वों आपको ठुगरा देता है जहें दोस्वों एशी में आपका दिल टूट जाता है जहें दोस्वों आपके इमोशन को बहुत ज़्यादा ठेश पहुंचता है मानों दोस्वों समंदर में आगशी लग गई ह एस लिए आपके अंदर घुटन शी होने लगती है। जियां दोस्वों आपकी राशी की लोग। दोस्वों बहुती समझदार और बहुती दयावान भी होते ही। दोस्तों कभी भी किशी के परती आप गलत वहवार नहीं करती लेकिन दोस्तों अगला व्यक्ति ही आपकी परती गलत सोच रख लेकता है दोस्तों हमाक्ष भी को बता दें कि इंसान कितना भी चाहे कुछ कर ली लेकिन दोस्वों आपकी भावनों की कदर ना करें तो दोस्वों आपको बहुत तीज दिल से खराब लगता है जियां दोस्वों आपने कितना भी किशी के परती मदद के भाव रखे हैं कितना भी उनके परती कुछ किये हैं दोसों व्यक्ति केशे भूल जाता है, दोसों यही सब सोच कर आपको अपने अंदर बहुत ज़्यादा ठेश लगता है, जिया दोसों, दोसों हम आप शिव को बता दें कि आपकी अंदर जो अच्छाई है, जो लोग आपको बुरा बना देता है, दोसों हम आप शिव को बता हैं और आपके भोले पन का फायदा उठाते ही क्योंको दोस्व वह इंसान जिसको आप अपना शुमज़ कर जिनके लिए आप शब कुछ किये अगर वह इंसान आपकी रिस्पेक्ट ना करे आपकी फिलिंग को हड़ करें आपको कुछ शम्जे ही न तो दोस्तों यह शब घटना जो है हम आपको बता रहे हैं कि यह शब गटना आपके शात नहीं हो रहा है दोस्तों आप कमेंट करके बताईएगा क्या दोस्तों आपकी भहनों की कदर कोई कर रहा है जो तो दोस्तों जो भी लोग पिछले श्मी आपके शाथ थे क्या दोस्तों या श्मी वो आपके शाथ है नहीं दोस्तों वो लोग अपने काम में बीजी है क्यों दोस्तों उनसे आपके काम निकल गया वो जितना आपसे चाहते थे उतना उनको मिल गया और वो लोग अब आपको छोड़ कर चल दिये हैं जी हां दोस्तों दोस्तों हम आपक्षिभ को बता दे कि जिसने भी आपके शाद गलत किया है अब उन्हें शबक शिकाने का भी वक्त आ गया है उशे अब आपको अपना वैल्यू बताने का टाइम आ गया है जी हां दोस्तों आपके क्या एहमियत है उशे भी अब पता चलना चाहिए जी हां दोस्तों अब आपको बता दे की अब आपका अच्छा टाइम ही आगया है एशा समझे लिजिए जिन दोसों शादि शाद हम आपको बढ़ा दे कि अब आपको भी शावदान हो जाना है दोसों जो गलतियां आपने पहले की है जो ठोकरें आपने पहले खाई है दोसों उन शब चीज़ों को कि यहां बात भगवान शरी न भी कहा है कि जो भी इंसान आपको एक बार धोका देता है वह आपको जिवन भर धोका देगा इसलिए इसे इनसान को माख करकर अच्छा बन जाओ लेकिन दोबारा उन बिश्वास करकर मूर्ग बिल्कुल हिम्मत बनो कि दोस्वों हम आप शिबी को बिदा दें कि अब आपके जुनकाल में खुशों की एक नहीं लहर आने वाली है आने वाले चार दिनों के अंदर जो धनियोग राजियोग का निर्मान होने वाले है जो भगवान भुलेनात और शिबीब की अशिम किरपा आप शिबी की जुनकाल में होने वाली है उनसे दोस्वों आप शिबी की जुनकाल में अचानक शे बहुती बड़ी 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 बड़ा होने वाले है जी दोसों, तो दोसों कौन-कौन से बड़ी बदला होने वाले हैं, तो आई दोसों बात करते हैं, दोसों शरपर्तम आप शिवी को बता दे कि अब आपके जुनकाल में धन से जुड़े जो भी शमयशाएं थी, दोसों वो शमयशाएं धीरे-धीरे खत्म होने वाली है, कि द दोस्तों वह अब देखते ही देखते शमापत होंगे आपको लाब के नई मौकी मिलने वाले हैं। दोस्तों यह आपके लिए कोई आम खुश्गवरी नहीं है। दोस्तों आपके जुनकाल के लिए कोई छोटा मोटा शमय नहीं है। दोस्तों यह शमी भगवान, भोलिनात, सनिदे और मातलक्ष्मी का दिया हुआ वा आपके लिए वदान है। दोस्तों यह शमी में शत्रू जो आपको परिशान करता है। जैसे कि दोस्तों, माश मदीरा, जो भी इन सब चीज़ों का शिवन करते हैं। दोस्तों, अगले चार दिनों तक आपको इनने बिल्कुली बंद कर देना है। दोसों ध्यान रखेगा कि आने वाले चार दिनों तक आप शिबिकी जुनकाल में ये सब चीज अगर हुई तो मायता लक्ष्मी आपके घर में परिश नहीं करेंगी और भगवान भोले नाथ भी आप शिरी रुष्ट हो जाएंगे अधियां जियां दोसों इस बात का आप ध्यान रखें शादर चार दिनों के अंदर आप शिबिकी जुनकाल में माता लक्ष्मी परवेश करने वाली है यानि कि मा लक्ष्मी कवाश आप शिबिकी ग़र में होने वाली है धन्दान शीस आपके घर भरेगा , तो दोस्हों आप को घर में कौशी चीजों को लेकर शाउधान नहीं रखनी है दोसों आने वाले चार दुनों तो आपको अपने उनकाल में जो होहला का माहुल होता है घर में जो गिरिकलेश होते हैं जगड़े होते हैं दोसों उन शबी को बंद करना होगा दोसों शारे चीजों की समश्याओ आपको माता लक्ष्मी के अगमन के लिए मातालक्ष्मी शेप्रात्ने करना है मातालक्ष्मी के मंत्रों की जाप करना है माता लक्ष्मी की जो आपको पूजा रचना करना है जे दोसों और माता लक्ष्मी का दोसों श्वागत आपको बिल्कुली दुमधाम श्वी करने हैं इस बरकार का भाव अपने मन में आप रखीगा दोसों श्वा उठके ही आप हमने जे उनकाल में घर के मुखे दुवार पर दोसों गंगाजल सिड़क कर माता लक्ष्मी का आवाहन करें और माता लक्ष्मी का श्वागत करें दोसों इन श्वी माता लक्ष्मी आपके घर में परविश करेंगी और माता लक्षमी आपके घर में जो भी पेशों के लिए कर समच्याएं हैं जो भी धन से जुड़ी समच्याएं हैं वो इशारे शमाप्त कर देने वाले हैं शादिशा दोस्वों हम आप शिवी को बता दें कि जो भी शत्रू वर्ग आपको परिशान करते हैं जो शत्रू आपको हमेशा नुक्षान करने के ही बारे में सोचते रहते हीं तो दोस्वों उन शबीशी बचने के लिए उन सभी को शबग सिखाने के लिए आपको आने वाले सार दिनों के इंदर महाबली हनुमान जी के मंदर में जाना है और दोसों महावली हनुमान जी के मंदिर में लगा जिस शिंदूर है उन्हें अपने घर में लाना है और घर के आपको तीजोरी में रख देना है शाजिशाज दोसों उस शिंदूर को आप अपने माथे में भी लगा लेजेगा दोसों इने शे शत्रू जो आपके पीछे तो मिलेगी। जो आपको रात को सोते स Але शे पहले आपने शत्रू का नाम लेकर हर्मान जलिश्या का पाठ करना है। जो इन शे महावधि हर्मान जी शुवा होते ही उन शारे शत्रू को शपने में ही जाकर उनके ओ शबक शिका देंगे। दोस्थों यह जो उपाय है बहुत गुपत उपाय हैं। दोस्थों यह उपाय है श्रब को युन hugely बताते हैं। लेकिन दोस्थों यह श्रब करके देखिएगा। दोस्थों आपको 100% यकिinental लाब होगा। दोस्तों ये जो उपाय हैं आपके जुनकाल के लिए बहुत ही महत्पुन है ध्यान रखिएगा कि उपाय करने चीपहले आपको अपने मन में उपाय के परतिर सची विश्वास रखनी है अगर आप लगता है कि ये उपाय हमको काम नहीं करेगा ये हमारे लिए गलत है दोस्त आपके जुनकाल में शारिफ बधाउश आपको मुक्ति दिला देगी और जुनकाल में खुश्यां आपको देने वाली है तो दोस्तों उमीद करतें कि आज करी है शंपुन वीडियो आप शभी को बहुती महत्पुन है फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए शुबी का दिन शुब हो